नमस्क्राइब दोस्तों स्वागत आप सभी का मेरे इस चैनल मेरा मेरा नाम है पाराशनी और आज हमारे साथ में है दी आल न्यू फेसलिफ मैगनाइट पहले वाली मैगनाइट से क्या क्या बदला है वो आज पूरा डिटेल में जाने वालेंगे दिको सबसे पहली चीज जो चेंज हुआ है वह होगा इनके वेरियंट में कहने का मतलब पहले आपको जो देखने के लिए मिला करते थी वेरियंट एकसी एकसल एकसी एकसी प्रीमियम आज के डाइम में अगर एड़ प्रेजन बात करूं वेरियंट को पूरी तरीक से चेंज कर जिया गया है इसमें आपको सारी लोकेशन देखने के लिए मिल जाती है और इसमें किसी तरह के आपको कोई फ्लिप की देखने के लिए नहीं मिलती है सब्सक्राइब के अगर मैं प्राइजिंग की बात पर तो यह काड़ी आपको साथ लाग 14,000 रुप एक शोरूम देखने के लिए मिल जाती है यहां पर फुरी तरीक से फॉज लैम पुजिशन की सफोरी ता चेंज की आगया है इसके फ्लिट एफ पूरी तरीकसे बंद्अ गया है पाई अगर बात करते है इसकी ग्रिल की तो ग्रिल को जो पहले पूरी क्रोम फिनिश के साथ आया करती थी उस ग्रिल को कहीं न कहीं, यानो टश देने का पूरी तरीके से कोशिच किया है, जो इस गाड़ी के लुक्स को और भी जादा एग्रेसिव बना रही है, भागी बात करें इस स्पेसिपिक मॉडल के इंजन की, तो इसमें आपको दो इंजन वेरेंट्स देखने के ने मिल जात सथ CBT और CBT भी नॉर्मली, Xtronic CBT, निसान मेगनाइट के साथ आपको ओफर किया जाता है, तो साइट प्रोफाइलिंग की बात करते हैं, ये गाड़ी रहने वाली है, सब कॉम्पेक्ट SUV, जी हाँ, अंडर सब 4 में ये गाड़ी रहने वाली है, 3994 इस गाड़ी की लेंथ और वहीं बात करने इस गाड़ी का वील बेस की, तो 25 mm का इस गाड़ी में आपको वील बेस देखने के लिए मिल जाता है, एक Tardan X-Con से भी जाधा, वहीं बात करते हैं, ग्राउंड क्लिरंस की, तो देखो, यहाँ पे आपको ग्राउंड क्लिरंस देखने के लिए मिल जाती और यहाँ पे आपको की लगाने के लिए कुछ सॉकेट, और इसी के साथ-साथ इस गाड़ी को इंटरेस्टी में मत परो, इस इस एम 4 स्टार सेफटी रेटिंगार, जो की ग्लोबल अनकाप से आती है, बाकी रूफ रेल की बात करते हैं, तो यह रूफ रेल फंक्शनल है, यह आपकी 50 kgs load capacity के साथ आपको देखने के लिए मिल जाती है, इसी के साथ-साथ यहाँ पे आपको शार्क में एंटीना देखने के लिए मिल जाता है, जो कुछ ऐसा रहने वाला बॉडी कलर में, वहीं आपको integrated spoiler, इसी के साथ-साथ बात करते हैं, गाड़ी के fuel tank की तो इसम अपरवाले variant में, तो कुछ ऐसी आपको smoked tail lamp फिल जाती है, जो की transparent and पूरी LED setup के साथ आती है, तो comments करके बताओ, इस वाली tail lamp और इस वाली tail lamp पे सब कौन सी जाधा बहतर लग दी है, वहीं बात करें, rear में, तो देखो, third variant में, आपको यहाँ पे wiper, washer and defogger, इसी के साथ-साथ high mounted stop lamp फिन आपको देखने के लिए मिल जाता है, यहाँ पे आपको Nissan का logo देखने के लिए मिल जाता है, यहाँ पर आपको Nissan का logo देखने के लिए मिल जाता है and यह जो logo की change हुआ था यह Nissan Magnite से ही आये ता, Otherwise असे पहले आपने Nissan Bis district में, आपको बेखने के लिएक गिर पाड़िग यहां पर इस बात करते हैं गाड़ी के बूट स्पर्ट को भूट सेखने के लिए आपको भूट सेख्मेंट के आपको अपलिके आपको बूट सेखने के लिए है वही यहां पर आपको तरहीं करें उससलों की बात करें तो यहां पे आपको देखने के लिए मिल जाता है 165-80r 40 किस्क्राइब को धे आध कर toutes लिए वहीं अगर बात करते हैं इस आड़ी के जो स्टॉक तायर्स आपको देखने के वहीं अगर बात करें इस गाड़ी के स्टॉक टार सी 195 पर 60 आर 16 की इसमें आपको टाय प्रोफाइलिंग देखने करी बिल जाते है जो इस सेग्मेंट के इसाप से काफी अच्छी है अब बाकि बात बताते हैं आपको गाड़ी में तो देखो ड्राइविंग साइड डॉर यह आपको एक्ट्र में पील कराता है कि आप एक सेफ कार में बैटे हैं और ग्लोबल एंक तो जो गाड़ी का ट्यस्टेस्ट हुआ था फोर्स टार की सेफटी रेटिंग थी एंड इसक चारो ही पावरे जाते हारे आपको देखने के लिए पाइ यहां पे सबसे चीज़ देखने के लिए मिलती है ना वो है इस मॉडल से ही आपको हाइट एड्जस्टेबल मैंवली ड्राइविंग सीट देखने के लिए मिल जाती है सो मैं अपनी हाइट के सीट एड्जस कर लेता हूँ बाकी यह को मैनुल ट्रांस्मिशन है मैनुल ट्रांस्मिशन है और किसी तरह को लैदर अप्ट सेरिंग वील देखने के लिए मिल जाता है निसान का लोगो यहां पर आपको सेरिंग मांटिट ऑडियो कंट्रोल देखने के के मिल जाता है तो यह मीटर आपको बिलकुल भी ऐसा फील नहीं करने के लिए साह सथ यह मिल जाता है वहीं बात करते हैं music system की so बहुत लोगे मन में डाउट होगा कि यह आपका शोरूम से लगवा देते हैं but this is a factory fitted music system जो की रहने वाला है 9 inch का और प्रॉपर तरीके से android auto apple carplay नहीं आता this is like a tablet जैसे आप अपना phone use करते हैं उसी की तरह बात करते हैं यहां पर आपको देखने के लिए मिल जाते हैं आपको फोन रखने के लिए इस और इसी के साथ सद ही पहचान जो होती है ना कि यह naturally aspirated आया turbo charge देखो बूट के पास अब लिखा बाद में देखोगे यह गेरबॉक्स बदा देता है आपको कि यह नेटुरली एस्पिरेटेटेटेटर देखो इसमें जो रिवर्स गेर है वो क्लेश दबाके कुछ इस तरीके से ऐसे उठके इधर की साइड डलता है रिवर्स कैमरा आपका यहां पर आपको देखने के लिए मिल जाता है जो कि guide lineékquest Hai Steering Wheel, guidelines के साथ आपको adaptive देखने के मिला है नॉर्मली भी ही रहने वाला है बट ऐसमें आपको देखने के लिए मिल जाती है यहां पर गल्स डेखने के वाले हैं और इसी के साथ यहां पर आपको कुछ स्टोरेज कापैसिटी देखने के लिए मिल जाती है और वहीं बात करें इस काड़ी के कर दो के बता हों यहां पर आपको देखने के लिंग ने क्या वाइक और बहुत लोगों के मनमें डाउट हो और यह क्या है अक्ट्रूल में तो देखो मैपको बदा देता हूं इस और ऑटोमेटी क्लाइमिट कंट्रोल सेंसर वहीं अगर आप इसका यह देख सकते हैं आप ऐसा वैनिटी मिरर है बागी आई यार वीम की बात करें तो यह आपको मैन वाली आई यार वीम देखने के लिए मिल जाता है जिसकी क्वालिटी ठीक टाक है डिसंट इनफ यार साथ लग 14,000 रुपए में आपको एक सब कॉम्पेक्ट SUV दे रहे हैं और क्या ही चाहिए आपको फैब्रिक सीट यहां पर आपको देखने के लिए मिल जाती है प्रापर तरीके से जिसकी कुशनिंग काफी ज़्यादा बढ़िया रहने वाली है अब इसका इगनिशन बंद कर देते हैं हम और मेरी हाइट के अगॉडिंग सीट एड प्रेजन इस दिखाता हूं देखो मेरा नी रूम मेरे को बहुत ही अच्छा यहां पर देखने के लिए मिल रहा है वहीं अंडर साइड सपोर्ट भी और हैड रूम काफी बढ़िया हैड रूम मिल रहा है बागी अब मैं पीछे आता हूं एक बार और दिखाता हूं आपको इस गाड इस देखो कड़वा लगेगा लेकिन सच है रिंडाइव और सॉनेड में भी नहीं रूम कौनकोन मेरी बात से सहमत है कॉमेंट करके बताना इसी के साथ यहां पर आपको मैगजिन होल्डर देखने के लिए मिल जाता है तो इस तरीके से बागी बात करें यहां पर आपको र सब्सक्राइब कोई भी गाड़ी आपको ऑफर नहीं करती इसी के साथ साथ रियर के आपको दो हैड्रेस आपको देखने के लिए मिल जाते हैं मिडल वाले पैसेंजर के लिए भी आपको 3-point seatbelt देखने के लिए मिल जाती है और इसी के साथ साथ यहां अगर तोड़ सा करते हैं जानते हैं इस गाड़ी के इंजन के बारे में तो यहां पर आपको वन लीटर का 3-cylinder नैचुरली एस्परेटिड इंजन देखने के लिए मिल जाता है इसके अगर मैं पावर स्पेक्स की बात करूं तो यह आपको 71 PSR 96 nm तक का टॉर्क जनरेट करके देता है इस के साथ आपको एक मैंवल के साथ तक AMT transmission का भी option देखने के लिए मिल जाता है वहीं बात करें तो इतनी कम प्राइस में भी किसी भी तरीकी कोई कोस्ट करणिंग यह पर देखने के नहीं मिल लेगी यहां पर आपको इंसलेशन की पार्ट देखने के लिए मिल जाता है जो बहुत सारी premium का डी में भी आपको मिस किलेगा भागी बात करते ते नहीं किसी और बात करतें पीटर्स की तो इस गाडी में आपको बैस मॉटल से आजा स्टैंडर्ड आपको सेफ्टी फीचर्स में देखने करें मिल जा रहा है एबीएस एबीएंट इंट्रेक्शन कंट्रोल जैसे फीचर्स ये कारी आपको बेस मॉडल से स्टैंडर्ड ओपर करती है सो देखो यही थी एसेंटा वेरेंट से जुड़ी इंक्वारी बागी वीडियो अच्छे लेगी तो वीडियो को लाइक करते हैं चैनल को सब्सक्राइब झाल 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 मंत्ड़ से जुड़ी वीडियो अज़